मोधी सरकान ने मिडिल क्लास और आयकर दाताओं को बड़ी रहत दिये वितमंत्री निर्मला सीतारमन ने टेक्स पियर्स के लिए स्टेंडर्ड डिडेक्शन की लिमिट 50,000 रुपए से बढ़ा कर 75,000 रुपए कर दिये इसके साथ ही निव टेक्स लैब में एक बार फिर बदलाव किया गया है दरसल इस बजट में वितमंत्री निर्मला सीतारमन ने पुरानी टेक्स रिजीम में बेसिक एक्जामिनेशन लिमिट नहीं बढ़ाई है साथ ही टेक्स रेट में भी किसी तरह का कोई बदलाव नहीं किया गया ऐसे में पुरानी टेक्स रिजीम चुनने वालों को स्टेंडर्ड डिडेक्शन बढ़ने का भी फायदा नहीं मिलेगा यानि जो भी बदलाव हुआ है उसका लाव निव टेक्स लैब चुनने वालों को ही मिलेगा दरसल नौकरी पेशा लोगों के इमीद थी कि वेतमंत्री इस बार बजट में इंकम टेक्स में राहत देज सकती है वेतमंत्री ने इस बार निरास नहीं किया सरकार ने स्टेंडर डिटेक्शन बढ़ा कर निव टेक्स रिजीम में बदलाव कर दिया है वेतमंत्री का कहना है कि निव टेक्स लैब में बदलाव से टेक्स पेर कम से कम 17,05 रुपे बचा पाएंगे आपको बता दें new tax regime बदलाव के बाद कुछ इस प्रकार है जिसमें 0-3 लाग तक आमदनी पर कोई tax नहीं लगेगा 3-7 लाग की आये पर 5% आयकर tax लगेगा 7-10 लाग की आये पर 10% 10-12 लाग की आये पर 15% tax लगेगा 12-15 लाग की आये पर 20% और 15 लाग से अधिक पर 30% आयकर tax लगेगा इसके लाव वितमंतनी निर्मला सीतारोमन ने कहा कि income tax प्रक्रिया को सरल बनाया जाएगा उन्होंने कहा कि दो तिहाई लोगों ने नया tax regime को चुना है लोगों में और new tax regime एवं लोगप्री बनाने के लिए standard deduction को बढ़ाया गया है साथी tax slab में बदलाव किया गया है इससे पहले पिछले साल new tax slab में बदलाव किया गया था बता दें इससे पहले new tax slab था जिसमें 0-3 लाग पर 0% 3-6 लाग पर 5-7, 6-9 लाग पर 10-7, 9-12 लाग पर 15-7 और 12-15 लाग पर 20-7 और 15-7 पर 30-7 टेक्स लगता था बता दें साल 2020 में सरकार ने पहली बार new tax slab पेशिया था जो अधिकतर आयकर दाताओं को पसंद नहीं आया था फिर उसी में पिछले साल यानि साल 2023 में बदलाव किया गया था इसमें 6 tax slab थे जिसे बदल कर 5 tax slab कर दिया गया था इसके बाद भी करीब 25 प्रेचत आयकर दाता ने new tax slab को अपनाया था जिसके बाद अब एक बार फिर इसमें बदलाव किया गया है नई कार विवस्ता के तहट बेसिक एक जम्सन लिमिट 3 लाग रुपए कर दी गई है खबरी चोखट की रिपोर्ट